नमस्कार, मेरा नाम है शीतल और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ Diabetes Par Charcha की एक स्पेशल सीरीज़। हम आज यहाँ पर है जियो कन्वेंशन सेंटर पर और मेरे साथ देश और दुनिया के जाने माने डॉक्टर आज यहाँ पर हमारे साथ बात करेंगे diabetes और उसके खतरे के बारे में। मेरे साथ यहाँ पर उपस्थित है डॉक्टर मुकेश सोनी सर, सीकर राजस्थान से। नमस्ते सर, बहुत बहुत धन्यवाद आज आप हमारे साथ यहाँ पर कनेक्ट हुए हैं। Diabetes और उसके मैनेजमेंट के बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं। सर, मैं आपसे निवेदन करूंगी उससे पहले आप अपने बारे में हमारे दर्शकों को संक्षिप्त में बताएं।
मेरा नाम डॉक्टर मुकेश कुमार सोनी है। मैं एमडी मेडिसिन और सीकर राजस्थान में diabetes की प्रैक्टिस करता हूँ।
ओके सर, मेरा सवाल आपसे ये है कि diabetes जो है आजकल ये एक जानलेवा, आज जानलेवा जो एक डिजीज़ है उसके तौर पर जाना जा रहा है, क्या वाकई में इतना खतरनाक है और ये क्यों, इसके अवसर क्या है, किस क्यों होता है मतलब ये?
मैडम देखिए, diabetes जो है ये बेसिकली एक मल्टीफैक्टोरियल, मतलब बहुत सारे कारणों पे होने वाला एक मेटाबॉलिक डिसऑर्डर है, जिसमें हमारे ब्लड के अंदर शुगर का लेवल नियंत्रण में नहीं रह पाता, वो एक सामान्य लेवल से ज़्यादा लेवल पे पहुंच जाता है। इसे हम मुख्यतः diabetes कहते हैं, जिसे अंग्रेजी में हाइपरग्लाइसीमिया कहा जाता है। बढ़ा हुआ ब्लड ग्लूकोज हमारे जब वेसल्स में घूमता है तो उसकी वजह से हमारे वेसल्स में, बड़ी वेसल्स में और छोटी वेसल्स में थक्के बनते रहते हैं, जिसकी वजह से हमें भविष्य के अंदर अगर ब्रेन में नस में रुकावट आ जाए तो लकवा, हार्ट में हो जाए तो हार्ट अटैक, पैरों की नसों में अगर ब्लॉकेज हो जाए तो नसें खराब होना, गुर्दे और आंखों की छोटी नसों में अगर रुकावट होने लग जाए तो न्यूरो नेफ्रोपैथी, किडनी की फेल होना और आंखों से दिखना कम हो सकता है।
क्या ये बीमारी जानलेवा है?
बिल्कुल, अगर नियंत्रण में नहीं रखा जाए और आगे जाके इससे जो कॉम्प्लिकेशंस, जो जटिलताएं होती है, उसकी वजह से हार्ट अटैक आ सकता है, लकवा आ सकता है, किडनी फेल हो सकती है और जान का जोखिम हो सकता है। दुनिया में तीसरा सबसे बड़ा लार्जेस्ट किलर है ये डिजीज,
जिसको हम साइलेंट किलर के नाम से भी जानते हैं। और diabetes को किस तरह से हम सर कंट्रोल में रख सकते हैं, किस तरह से उसको मैनेज किया जा सकता है?
देखो, मैंने पहले कहा है diabetes बेसिकली मल्टीफैक्टोरियल डिजीज है, मतलब बहुत सारे कारणों से होने वाली बीमारी। लेकिन जो एक लाइन है जो diabetes के लिए भी सत्य है और जो दूसरे रोगों के लिए भी सत्य है, वो ये है कि हमें हमारे खान पान पे ध्यान देना चाहिए, रेगुलर फिजिकल एक्टिविटी, शारीरिक गतिविधि में ध्यान देना चाहिए, डेली कम से कम तीस मिनट ब्रीफ वॉक करना चाहिए, योगा, एक्सरसाइज, और अगर एरोबिक एक्सरसाइज हम करना चाहते हैं, स्विमिंग, डांसिंग, वो भी हम कर सकते हैं। ये diabetes में फ़ायदा पहुंचाते हैं। या diabetes ना हो किसी को, उसको भी हार्ट के अंदर होने वाले भविष्य के अंदर खतरों में फ़ायदा पहुंचाते हैं। और एक आम आदमी के लिए जो हेल्दी रहना चाहता है उसके लिए भी लागू है।
लेकिन diabetes होती बहुत सारे कारणों से है, इसलिए सिर्फ आप फिजिकल एक्टिविटी और डाइट कंट्रोल के आधार पर ही नहीं बोल सकते कि ये पूरी तरह प्रिवेंट हो जाती है। जब भी आपके किसी वजह से ब्लड में शुगर का लेवल बढ़ने लगेगा, मतलब ब्लड में शुगर कंट्रोल नहीं रह रही है, उस समय आपको अपने किसी diabetes डॉक्टर से कंसल्ट करना ही चाहिए, ताकि वो आपके शरीर के कुछ चेकअप्स करके आपको बता सकें कि ये क्यों हुआ है, कैसे हुआ है और भविष्य में इसका आइडियल ट्रीटमेंट क्या होगा, वो वो एक डॉक्टर ही डिसाइड कर सकता है। सिर्फ लाइफस्टाइल कंट्रोल करके उसको आप कंट्रोल नहीं कर सकते, फायदा जरूर है।
लाइफस्टाइल को तो सुधारना है ही, साथ ही साथ डॉक्टर के पास जाकर के समय समय पर चेकअप कराना भी ज़रूरी है।
हाँ, उसकी सलाह से आगे बढ़ना पड़ेगा
डॉक्टर की सलाह से। और ये जो आजकल घरेलू नुस्खे बड़े चलते हैं, घरेलू नुस्खों नुस्खे जो है क्या ये फ़ायदेमंद है इसमें?
कुछ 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 जैसे मेथी के बीज कुछ लोग पानी में घोल के सो देते हैं, दैट्स बेनिफिशियल, लेकिन दैट्स नॉट अ ट्रीटमेंट, वो इलाज नहीं है। हाँ, कोई कुछ लोग मोटे लोग होते हैं जिनका बीएमआई अधिक होता है, वो कुछ वजन कम करके कुछ बार कंट्रोल में आ जाते हैं, ठीक है, वो एक पार्ट है, लेकिन वो सिर्फ ओबेसिटी रिलेटेड diabetes के लिए है, सबके लिए नहीं ना। कुछ लोगों को इंसुलिन डेफिशिएंसी होती है, कुछ लोगों को प्रेगनेंसी से diabetes होती है, कुछ लोगों को बॉडी बिल्कुल लीन थिन होती है, फैट कुछ पैथोलॉजी होती है जिस कारण से diabetes होती है। उन लोगों में आप ये सब करके जरूरी नहीं कि आप हमेशा अचीव कर लो। तो एक चीज़ जो किसी पड़ोसी को फ़ायदा पहुंचा रही है वो ही चीज़ दूसरे पड़ोसी को फ़ायदा पहुंचाएगी, जरूरी नहीं।
क्योंकि diabetes के बहुत सारे प्रकार हैं, जैसे अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो प्रेगनेंसी में अलग diabetes है और पुरुष और स्त्री में भी एक अलग तरह की diabetes होती है।
कुछ बॉडी में फ़र्क है, कुछ फैट कंपोज का और दो आदमी तरह का है, कुछ फिजिकल एक्टिविटी का फ़र्क है, जिसके कारण से जब अपन मैनेजमेंट करते हैं तो कुछ चीज़ों का ध्यान रखते हैं कि मेल है फीमेल है, स्पेशली बीएमआई का बहुत सर।
और साथ ही साथ एक मोटापे वाली जो आपने कही वो diabetes भी अलग है। तो अगर घरेलू नुस्खे हमें करने भी हैं तो भी हमें ये जानना ज़रूरी है कि हमारे diabetes का प्रकार क्या है।
हाँ, अपने डॉक्टर से सलाह करें।
सर, बहुत ही सुंदर आपने इंफॉर्मेशन यहाँ पर दी है। आपकी जो भी सलाह रही है हमें यकीनन हमारे जो श्रोता है उन्हें इससे फ़ायदा होगा। हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और साथ ही साथ diabetes और उसे किस तरह से आप कंट्रोल कर सकते हैं उसकी मैनेजमेंट के बारे में आप अधिक जानकारी के लिए लॉगिन कर सकते हैं। Diabetes Par Charcha हमारा फेसबुक पेज है, साथ ही साथ आप हमें यूट्यूब, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर भी जुड़े रह सकते हैं। मिलते हैं जल्द ही एक नए एपिसोड के साथ। धन्यवाद।